Welcome back guys. So in this video, I will cover tip number five to optimize your Power BI report. इससे पहले मैं चार टिप ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ और अब हम बात करेंगे फिफ्थ टिप की। फिफ्थ टिप है, आपको यूज करना है बहुत ही simple data model. Data model क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड दे देती हूँ। अगर आप ये Power BI का टूल मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं तो इसमें जो थर्ड सेक्शन होता है लेफ्ट हैंड साइड पे, जिसका कि कैप्शन है, लेबल है, मॉडल, ये आपको बताता है कि आपके Power BI डेटा का मॉडल क्या है। तो बेसिकली ये जो जितने भी आपको ये बॉक्सेस व्हाइट कलर के दिखाई दे रहे हैं, ये सारी टेबल्स हैं और कैसे ये कनेक्टेड है, ये इनका रिलेशनशिप है। तो बेसिकली पूरा का पूरा जितने भी टेबल्स हैं, कौन-कौन से टेबल्स हैं, कैसे वो कनेक्टेड है, उसको हम बोलते हैं डेटा मॉडल, राइट। तो अगर आप थ्योरीज पे जाएंगे, जो मार्केट में थ्योरीज अवेलेबल हैं, Snowflake schema, you know star schema, ऐसे बहुत सारे स्कीमाज अवेलेबल हैं। तो स्कीमा क्या होता है? स्कीमा होता है logical arrangement of all your tables, उसको हम स्कीमा कहते हैं। और फाइनली ओवरऑल जो एक स्कीमा हमारा बनता है उसको हम डेटा मॉडलिंग या डेटा मॉडल कहते हैं, राइट। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि ये टेबल्स हैं, कनेक्टेड हैं, ये एक टेबल है जो एक ही टेबल से कनेक्टेड है। तो बेसिकली इस Power BI report में मैंने यूज किया है Star Schema. तो ये कोई मैंने अपनी मर्जी से यूज नहीं किया है। माइक्रोसॉफ्ट सजेस्ट करता है कि आप Power BI में Star Schema यूज करें for a good report and for better optimization. तो आपको सेम थ्योरी फॉलो करनी है। आप माइक्रोसॉफ्ट को क्रॉस करके कुछ और अगर स्कीमा यूज करते हैं अपनी मर्जी से, तो उसका ऑप्टिमाइजेशन बहुत अच्छा नहीं होता है, राइट। Star Schema में क्या होता है, आपका एक सेंटर में ये टेबल होता है जिसको हम फैक्ट टेबल कहते हैं, और इसके अलावा बाकी की जितनी डायमेंशंस, जितनी भी टेबल्स होती हैं उनको हम बोलते हैं डायमेंशन टेबल्स। और जितनी भी डायमेंशन टेबल्स होती हैं वो आपस में किसी से कोई कनेक्टेड नहीं होती, सारी डायमेंशन टेबल फैक्ट टेबल से कनेक्टेड होती है। तो बेसिकली देखा जाए तो जो मेरी फैक्ट टेबल है वो ही मेरी सेंट्रलाइज्ड टेबल है, राइट। स्कीमा को आप जज कैसे करोगे कि अच्छा है कि नहीं है, वो मैं आपको बताती हूँ। अब जैसे मान लो मैं आपको एक ऑर्डर आईडी देती हूँ, राइट, और मैं बोलती हूँ okay tell me the date of the order, कि ये ऑर्डर प्लेस कब हुआ था। अब सबसे पहले मुझे ये देखना है कि ये जो टेबल है इसमें ऑर्डर आईडी है मेरे पास, ऑर्डर डेट जो कॉलम है किस टेबल में है, ऑर्डर टेबल में है। अगर आप इस ट्रायंगल पे कर्सर रखते हो तो ये आपको बताता है कि ये दोनों टेबल किस कॉलम के थ्रू कनेक्टेड हैं। तो दोनों टेबल ऑर्डर आईडी के थ्रू कनेक्टेड है, राइट। तो जब मैं ऑर्डर आईडी देती हूँ, फॉर एग्जाम्पल ऑर्डर आईडी 123, और मुझे पता करना है कि वो किस डेट पे प्लेस हुआ था, तो ये ऑर्डर आईडी इस रिलेशनशिप के थ्रू इस टेबल को एक्सेस करेगा और जहां पे भी ये ऑर्डर आईडी 123 इस टेबल में ऑर्डर आईडी 123 से मैच करेगा, उसके रिस्पेक्टिव डेट मुझे दे देगा। तो जो इसमें जो फ्लो है ना इंफॉर्मेशन का, वो बहुत सिंपल है। फ्लो क्या है, यहाँ से ऑर्डर आईडी यहाँ गया, ऑर्डर आईडी मैच किया और रिस्पेक्टिव ऑर्डर डेट मुझे रिटर्न कर दी।
मान लो मुझे ये ऑर्डर आईडी की ऑर्डर डेट फाइंड आउट करने के लिए पहले यहाँ जाना हुआ, फिर किसी तीसरी टेबल में जाना हुआ, फिर किसी फोर्थ टेबल में जाना हुआ और फिर मुझे ऑर्डर डेट मिलता है। तो उसमें जो कंट्रोल का मूवमेंट है वो थोड़ा डिफिकल्ट है। उस केस में क्या होगा, वो जो क्वेरी रन करके आपके पास आंसर आएगा वो लेट आएगा, राइट? तो वो ऑप्टिमाइज्ड रिपोर्ट नहीं हुई, करेक्ट? तो इस तरह का कॉन्सेप्ट आपको ये Star Schema थॉरोली फॉलो करना है बिना किसी गलती के। कोई और स्कीमा Power BI में यूज नहीं करना है, यही आपकी रिपोर्ट को ऑप्टिमाइज करने के लिए काम आएगा। और अगर आपको जानना है कि पूरा Star Schema आप अपने डेटा पे कैसे इंप्लीमेंट करें, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मैंने Star Schema पूरे कॉन्सेप्ट का एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल का वीडियो का लिंक दिया है, आप उसको देख सकते हैं। उसमें मैंने एक डेटा सेट यूज किया, सुपर स्टोर डेटा सेट, यही सेम डेटा सेट है जिससे मैंने Star Schema यहाँ पे फॉलो किया है और उसमें मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड किया है और पूरी थ्योरी मैंने समझाई है कि आपको फॉलो कैसे करना है। तो आप Star Schema का पूरा कॉन्सेप्ट वहां से सीख सकते हैं और उसके बाद जो भी आपका डेटा है आप उस पर भी ये इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो वेट कीजिएगा मेरी नेक्स्ट टिप का नेक्स्ट वीडियो में।